Hi everyone, it's Prince here. Matrix की सीरीज़ में अगेन आपका वेलकम है। आज जो है हम जो सवाल करेंगे वो एकदम वार्म अप सवाल है, ठीक है। वार्म अप सवाल कहने का मतलब काफ़ी आसान है, बट थोड़ा सा लॉजिकल है एंड थोड़ा सा सोचने वाला सवाल है। सोचने वाला भी नहीं है, बेसिकली मैंने ये करवा रखा है आपको, इसको वार्म अप की तरह लेते हैं। एंड इस क्वेश्चन के बेसिस पे आज मैंने जो Homework दिया हूँ उसको आप डेफिनेटली करना, ठीक है। अब जो है matrix की सीरीज़ में बेसिकली मैक्सिमम तीन क्वेश्चन या मिनिमम दो क्वेश्चन, ठीक है, मतलब मैक्स तीन क्वेश्चन मान के चलते हैं। तीन क्वेश्चन इस सीरीज़ में और आएंगे एंड फिर ओवर, मतलब ये सीरीज़ ओवर, फिर अपन स्विच करेंगे हैशिंग के ऊपर, फिर अपन उस पर code करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको मज़ा आ रहा होगा इस पूरे सीरीज़ में एंड आप इंजॉय कर रहे होंगे। इस क्वेश्चन को अगेन मैं फिर कह रहा हूँ कि क्विक solve करते हैं एंड फिर Homework वाले क्वेश्चन को आपको कमेंट करके डेफिनेटली बताना है। जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं मेरा, आज देख रहे हो, चाहे वो ये वीडियो आप एक साल बाद देख रहे हो, दो साल बाद देख रहे हो, जो भी क्वेश्चन में लिंक दिया हुआ है उसको solve करके कमेंट पक्का करना कि ये सवाल हमसे हो गया, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वही है आपका सवाल करना। मेरा करवाना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज हम चार सवाल करवाएंगे, पांच करवाएंगे, लेकिन नेक्स्ट आपको फिर खुद से ट्राई करना पड़ेगा और जब तक आप खुद, आपकी खुद की प्रैक्टिस नहीं रहेगी आप आगे सवाल solve नहीं कर सकते। चलो क्विक मूव करते हैं सवाल की तरफ एंड देखते हैं कि क्वेश्चन क्या है। ये रहा सवाल, वीडियो को पॉज करो एंड सवाल पढ़ो एंड फिर आप देखो कि आपसे ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है। हो रहा है तो समझ में आ गया, फाइन, आपने पहला स्टेप क्लियर कर लिया। दूसरा, आप इसका code सोच पा रहे हो कि नहीं सोच पा रहे हो, इट्स फाइन। तीसरा, आप इसका code लिख पा रहे हो कि नहीं, ठीक है। तो आई होप आपने ये सारी चीज़ें ट्राई की होंगी एंड आपसे हो गया होगा, बिकॉज सवाल वाकई में उतना टफ नहीं था। बट स्टिल जो लोग न्यूबी है, जिनको पता नहीं कि कैसे करते हैं, उनके लिए मैं फिर से एक अप्रोच बताता हूँ। देखो, इस तरह के सवाल ना आते रहते हैं कि रो को कॉलम में, कॉलम को रो में, रो को आपस में एक दूसरे से, कॉलम को फर्स्ट एंड सेकंड में, मतलब इंटरचेंजेबल वाली चीज़ें आते रहती है। एक बार अगर आपको इसका फंडा क्लियर हो गया तो आप चीज़ों को कर ले जाओगे, ठीक है। इस क्वेश्चन के लिए मैं सिंपल सा पीपीटी मैंने बनाया है एंड नथिंग, कोई उसमें कॉम्प्लेक्स नहीं है कि आपको रोज़ को इंटरचेंज करने हैं, ठीक है। जैसे कि n one cross m one size का matrix दिया हुआ है, लेट सपोज हमने फोर क्रॉस फोर का मान के रखा है। आपको पहला रो और लास्ट वाला रो को इंटरचेंज करना है, फिर एक नीचे रो और एक ऊपर वाला रो को इंटरचेंज करना है। लेट सपोज मैं इस सवाल की बात करूँ तो आप सिर्फ दो रो चलो, जैसे कि अगर यहाँ पर नंबर ऑफ रोज़ कितने हैं फोर, तो हम सिर्फ आधे तक चलेंगे। अगर हम पहला रो पकड़ते हैं तो उसको इंटरचेंज करेंगे लास्ट वाले के साथ। लेट सपोज आई बराबर जीरो है तो आई बराबर थ्री को इंटरचेंज कर रहे हैं अपन, ठीक है। लेट सपोज फिर हम लोग मूव करेंगे किसमें, आई बराबर टू की तरफ, ठीक है। जब आई बराबर टू की तरफ मूव, सॉरी आई बराबर वन की तरफ, फिर उसको इंटरचेंज करेंगे आई बराबर टू के साथ, ठीक है। फिर जब आई बराबर टू के साथ इंटरचेंज कर देंगे तब हमारा बन जाएगा, अल्टीमेटली हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा।
तो सिंपल सा लॉजिक है, नथिंग। अगर आई बराबर जीरो है तो उसके करस्पॉन्डिंग आई बराबर थ्री, आई बराबर वन है तो आई बराबर टू। अब ये वैल्यूज़ आ कैसे रही है, लेट्स सपोज आई बराबर वन है, ठीक है, तो दूसरा क्या आया, आई बराबर टू, जिसके साथ हमें चेंज करना है, तो वो कैसे आया, n minus one minus I. इस केस में आई की वैल्यू अगर वन है तो एन की वैल्यू फोर है, तो four minus one minus one कितना हुआ, टू, interchange हो गया रो वन और रो टू। इस केस में क्या था, आई बराबर जीरो था, एन की वैल्यू फोर थी, तो four minus one minus zero three, it means कि आई बराबर जीरो आई बराबर थ्री के साथ interchange हो रहा है। मैं फिर कह रहा हूँ, अगर आप इस सीरीज़ को स्टार्टिंग से देख रहे हैं तो आपको ये एकदम बच्चा वाला चीज़ लग रहा होगा कि भैया क्या बता रहा है, बट मैं फिर कह रहा हूँ एज अ वार्म अप अपन लेते हैं। एंड इसके साथ जो मैंने Homework दिया, आप डेफिनेटली, मतलब मैं एकदम अंदर से चाहूँगा कि आप उसे ट्राई करो एंड कमेंट करो कि हमसे ये सवाल हो गया। मैं सच बता रहा हूँ, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा जाएगा, क्योंकि उस जब कॉन्फिडेंस रहता है तो सवाल जो नहीं वन होने वाला है ना, वो सवाल भी तुमसे हो जाएगा, राइट। अभी कितना सिंपल है, पहले हम क्या किए, इंट रो फाइंड कर लिए, सॉरी रो फाइंड कर लिए क्या, matrix of matrix dot size, ठीक है। अब क्या है, इंट कॉलम फाइंड कर लिए, matrix of zero dot size. ये कैसे निकालते हैं, स्टार्टिंग वीडियोस देखो, पूरी matrix क्लियर हो जाएगी यार। मतलब सच बता रहा हूँ, ये Playlist मैंने बना ही इसलिए रहा हूँ ताकि आपको स्टार्टिंग से कोई भी डाउट ना आए और आपसे सवाल होते चले जाएँ, ठीक है। अब क्या करते हैं, फॉर इंट आई बराबर जीरो से लेके I less than row by two तक चलते हैं, ठीक है, बिकॉज हमें रो बाई टू तक चलना है, एंड आई प्लस प्लस तक चलते हैं। फिर क्या करते हैं, फॉर इंट जे बराबर कहाँ तक, जीरो से लेके जे लेस देन कॉलम तक, ठीक है, and J plus plus and nothing, swap matrix of I comma, अब देखो आई तो ठीक है, कॉमा जे, और फिर matrix ऑफ, अब अगर अगर हम रो आई ले रहे हैं तो दूसरा जिसके साथ करस्पॉन्ड हमें चेंज करना है, interchange करना, वो क्या होगा, एन माइनस, मतलब कि बेसिकली एन क्या है, नंबर ऑफ रो, ठीक है, तो row minus one minus I, और यहाँ पे हो जाएगा तुम्हारे पास जे। अब हम इसको क्या करते हैं, सबमिट। अब देखते हैं कि क्या आ रहा है आंसर। तो ये तो काम कर जाना चाहिए बिकॉज, अच्छा यहाँ पे आएगा आपका सेमी कॉलन, बिकॉज फंक्शन एंड होने के बाद, क्लास एंड होने के बाद सेमी कॉलन। इंटरनेट स्लो है क्या, दैट्स ऑल कंप्लीटेड। तो ये था सवाल। अब जो हम सवाल आपको दे रहे हैं वो सवाल है ये, ठीक है, matrix interchange. इस क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ना एंड आपसे हो जाए तो प्लीज़ कमेंट करना, आपको अच्छा लगेगा एंड मुझे तो खैर बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। इस वीडियो को एंड करते हैं। नथिंग, कोई इसमें लॉजिक वाली चीज़ नहीं थी, बस आपको लूप लगाने का खेल था। एंड uh, इसके बाद मैक्सिमम दो या तीन क्वेश्चन और आएंगे matrix पे, फिर अपन हैशिंग स्टार्ट करेंगे। आप इस सीरीज़ में बने रहो, पक्का कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होगा कि matrix तो आपसे सवाल होने लगेंगे।
अगर आपको वीडियो वाकई में अच्छा लगता है तो इट्स वेरी गुड, मतलब कि आप शेयर करो, आपको लगता है कि ये वीडियोस औरों की मदद कर सकता है, और जो जितने भी नॉन कोडर्स स्टूडेंट है जो कोडिंग सीखना चाहते हैं, ये चैनल अगर हेल्पफुल लगता है आपको तो प्लीज़ आप अपने सोशल मीडिया पे शेयर करो, मुझे टैग करो LinkedIn पे, इंस्टाग्राम पे। एंड मुझे आपसे एक सजेशन लेना था कि यूट्यूब में जो शॉर्ट्स आते हैं, ठीक है, यूट्यूब शॉर्ट्स करके होता है, मैं उसमें किस तरह से अपना you know पार्ट कर सकता हूँ, मतलब कि आपको ऐसा क्या लगता है कि मैं यूट्यूब शॉर्ट्स में अगर ये बताऊँगा तो आपके लिए भी बेनिफिशियल होगा और हमारे लिए बेनिफिशियल होगा। तो कमेंट का वेट करता हूँ, तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।